एक समय की बात है, गंगोत्री नगर में बबलू नाम का एक पानी पूरी वाला अपनी पत्नी आरती के साथ रहा करता था। बबलू बहुत अच्छी पानी पूरी बनाता था, इसलिए उसके ठेले पर हमेशा लोगों की लाइन लगी रहती थी। बबलू के दुकान के बगल सूरज भी पानी पूरी बेचा करता था, पर उसके ठेले पर कोई पानी पूरी खाने नहीं आता था।
जब से बबलू में पानी पूरी की दुकान खोली है, मेरे दुकान पर कोई आता ही नहीं। अगर ऐसा ही रहा तो मुझे अपनी दुकान जल्द से जल्द बंद करनी पड़ेगी।
इसलिए सूरज बबलू से हमेशा जलता रहता था। एक दिन जब बबलू पानी पूरी बेच रहा था,
आओ भाई आओ, खट्टे मीठे गोलगप्पे खाओ।
तभी शहर से राज नाम का एक व्यक्ति उसके ठेले पर आता है और कहता है,
अरे भाई सुनो, यहाँ पर कोई बबलू नाम का पानी पूरी वाला है जिसके पानी पूरी के चर्चे दूर दूर तक है।
जी सेठ जी, मेरा ही नाम बबलू है। मैं कहिए, मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ?
भाई अगले हफ्ते मेरी बेटी काजल की शादी है। लोग उसे तुम्हारे बारे में सुना था तो तुम्हें ऑर्डर देने चला आया।
फिर राज ने बबलू को अपनी बेटी की शादी में पानी पूरी खिलाने का ऑर्डर दे दिया। जब शाम को छोटू पानी पूरी बेचकर अपने घर जा रहा था, तभी रास्ते में उसकी मुलाकात सूरज से होती है।
और कैसे हो बबलू भाई, आजकल तो तुम्हारी खूब कमाई हो रही है, इसका राज जरा हमें भी तो बताओ।
अरे नहीं भाई, इसका कोई राज नहीं है, ये तो शायद ऊपर वाले की मर्जी है। चलो मैं चलता हूँ, मुझे बहुत काम है।
ऐसा कहकर बबलू अपने घर चला जाता है। उधर सूरज जब अपने घर जाता है तो उसकी पत्नी प्रीति कहती हैं,
आ गए आप, आज कितनी कमाई हुई?
अरे भाग्यवान, जब से बबलू ने दुकान खोली है तब से मेरा धंधा ही चौपट हो गया। उसका तो कुछ करना होगा।
एक रात जब बबलू और उसकी पत्नी सो रहे थे, तभी सूरज बबलू के थैली के पास जाता है और उसके पानी पूरी के पानी में ढेर सारा मिर्च मिला देता है।
अरे कल देखना कैसे तुम्हारी इज्जत का कचरा होता है।
अगली सुबह जब बबलू शादी में अपना ठेला लेकर चल देता है, वह शादी में सभी लोग छोटू की पानी पूरी खाने के लिए लाइन लगाकर खड़े रहते हैं। तभी बबलू की पानी पूरी खा के एक आदमी बोला,
हाय रे सराबोर जला दिया, इतना तीखा पानी पूरी कौन बनाता है?
यह सुनकर राज भी वहां पहुंच जाता है और कहता है,
अरे भाई क्या हो गया, इतना शोर मचा रहे हो?
अरे हमने आपका क्या बिगाड़ा है जो इतना तीखा पानी पूरी खा के हमारा पूरा मुंह जला दिया।
फिर लोगों ने राज को खूब सुनाया। राज ने गुस्से से कहा,
अरे मैं ही पागल था जो तुम्हें पानी पूरी का ऑर्डर दिया। तुम्हारे वजह से मेरी बहुत बेइज्जती हुई, निकल जाओ यहां से।
फिर बबलू दुखी होकर अपना ठेला लेकर चला जाता है और बबलू इस बेइज्जती को सह नहीं पाता, हर गाड़ी के नीचे आकर खुदकुशी कर लेता है। जब यह बात उसकी पत्नी को पता चलती है तो वो बहुत रोती है।
अब तो बबलू के न होने पर सूरज की दुकान में लोग आने लगे थे। एक दिन उसकी बीवी कहती है,
जी अच्छा हुआ, वह छोटू मर ही गया, पर यह सब हुआ कैसे?
मैंने ही उसके पानी में मिर्च मिला दिया था, जिससे उसकी खूब बेइज्जती हुई और उसने खुदकुशी कर ली। खैर, जो भी हुआ अच्छा हुआ। अब हमारी खूब कमाई होगी।
ऐसा कहकर दोनों सोने चले जाते हैं। इन सब की बातें बबलू का भूत सुन रहा था।
यह सब तो तुम्हें किया। मैं तुझे अपना दोस्त मानता था, पर अब मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा।
देर रात जब सूरज और उसकी पत्नी सो रहे थे, तभी बाहर से किसी के रोने की आवाज आती है। यह सुनकर सूरज की पत्नी कहती है,
सुनते हो जी, आप बाहर जाकर देखकर आओ, कौन है?
अरे ये रात को कौन रो रहा है?
सूरज जाकर देखता है तो वह हैरान रह जाता है। वो देखता है कि बबलू की पानी पूरी का ठेला उसके घर के सामने है और बबलू भी वहीं खड़ा है। यह देखकर सूरज बोलता है,
बबलू भाई तुम यहां कैसे?
तभी बबलू अपने असली रूप में आ जाता है और सूरज से कहता है,
मैं जानता हूं तूने ही मुझे मारा है, पर मैं तुम्हें दोस्त मानता था।
बबलू भाई मुझे माफ कर दो, मुझसे गलती हो गई।
तुमने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी। तुमने जो किया है उसकी सजा जरूर मिलेगी।
ऐसा कहकर बबलू रमेश का अगला दबा देता है और रमेश मर जाता है। अब बबलू की आत्मा को शांति मिलती है। यह वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, सब्सक्राइब और अपना प्यारा सा एक कमेंट जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.